आपने वॉकी टॉकीज़ यूज़ करी होंगी या मूवीज़ में तो ज़रूर देखा होगा कि कैसे वायरलेसली दो लोग आपस में वॉकी टॉकीज़ यूज़ करते हुए बात कर सकते हैं। बिल्कुल वैसे ही जैसे वॉकी टॉकीज़ काम करती हैं, micro:bit में भी bluetooth एंटीना लगा हुआ है, जिसको यूज़ करते हुए दो micro:bits आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं। जो micro:bit का लो पावर्ड bluetooth एंटीना है, ये कुछ वैसा ही है जैसा आपके फ़ोन में लगा होता है। जब आप अपने फ़ोन को किसी bluetooth हेडसेट से कनेक्ट करते हो तो ये सेम फंक्शनैलिटी काम कर रही होती है। इस वीडियो में हम समझते हैं कि हम कैसे micro:bit के Radio फंक्शन को यूज़ कर सकते हैं। तो मैं make code dot microbit dot org में एक नया प्रोजेक्ट बना रहा हूँ। micro:bit में Radio के जो प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स हैं वो यहाँ Radio के मेन्यू के अंदर मिलते हैं हमें। और जब हम Radio का प्रोजेक्ट बनाते हैं तो सबसे पहली चीज़ हमें क्या करनी है कि हमारे को ऑन स्टार्ट Radio का एक ग्रुप सेट करना है। Radio सेट ग्रुप कमांड कुछ वैसे ही है जैसे आप अपने टीवी का चैनल सेट करते हो। तो अगर हम चाहते हैं कि सेट ऑफ micro:bit दो, तीन, चार, पाँच जितने भी वो एक ग्रुप को बिलोंग करें, तो हमारे को सबसे पहले उन सबको एक सेम ग्रुप में डालना पड़ता है। और यहाँ पर आप अगर वन पे क्लिक करोगे तो आपके पास ऑप्शन है कि आप ये Radio ग्रुप जो है वो आप ज़ीरो से लेके 255 कोई भी नंबर सिलेक्ट कर सकते हो। इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जितने भी micro:bits को आप सेम Radio ग्रुप में डालना चाहते हो उन सबको सेम आपको नंबर देना पड़ेगा। जो micro:bit में Radio का feature है उसमें आप वॉइस कम्युनिकेशन नहीं कर सकते हो, पर आप टेक्स्ट या नंबर्स micro:bits में आपस में भेज सकते हो। सेंड नंबर कमांड से नंबर भेज सकते हो, सेंड स्ट्रिंग कमांड से अल्फ़ा न्यूमेरिक कैरेक्टर्स भेज सकते हो, और सेंड वैल्यू कमांड से दोनों स्ट्रिंग और नंबर दोनों भेज सकते हो। तो यहाँ पर हम स्ट्रिंग का एग्जाम्पल ले रहे हैं। तो मैं कह रहा हूँ कि अगर हम बटन ए प्रेस करेंगे तो हम एक Radio स्ट्रिंग भेजना चाहते हैं, जो कि मे बी मैसेज हमारा है ऑल ओके। और इसी को मैं डुप्लीकेट करके बटन बी प्रेस पर कह रहा हूँ S O S. S O S short form है सेव आवर सोल या मैरिटाइम इंडस्ट्री में सेव आवर शिप। तो ये एक यूनिवर्सली एक्सेप्टेड डिस्ट्रेस मैसेज है। तो हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल जो बना रहे हैं वो ये है कि micro:bit में हम अगर मान लो एक आ, हमारे एक ग्रुप में चार पांच micro:bits हैं, तो चार पांच फ्रेंड्स जो हैं वो आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं, बता सकते हैं कि क्या सब कुछ ठीक है, ऑल ओके, या फिर कोई प्रॉब्लम है, एस ओ एस।
ये तो सेंड करने का तरीका है। अगर रिसीव अब हम कैसे करते हैं कि Radio में जाकर आप डिपेंडिंग ऑन कि आपने नंबर भेजा है, वैल्यू भेजी है कि स्ट्रिंग भेजा है, आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो कि आप रिसीव क्या कर रहे हो। तो क्योंकि हमने स्ट्रिंग भेजा है, मैं यहाँ सिलेक्ट कर रहा हूँ ऑन Radio रिसीव्ड एंड जो भी आप जो भी आप मैसेज भेजोगे वो इस रिसीव्ड स्ट्रिंग नाम का एक वेरिएबल जो है वो अपने आप जनरेट हो जाता है और जो भी आपका मैसेज है वो इसमें स्टोर हो जाता है। तो अब हमारे को इस वेरिएबल को डिस्प्ले करना है। तो डिस्प्ले करने के लिए अगर आप बेसिक में जाके यहाँ से ये शो स्ट्रिंग कमांड लाओगे और हम हेलो नहीं कहना चाहते, हम कहना चाहते हैं जो भी इस रिसीव्ड स्ट्रिंग वेरिएबल में वैल्यू स्टोर हुई है उसको डिस्प्ले कर देना। तो ये हमारा एक पहला सिंपल सा प्रोग्राम है और जब हम Radio कमांड यूज़ करते हैं और उसके बाद हम अपने सिमुलेटर में आ, कोई भी बटन दबाते हैं तो ऑटोमेटिकली दूसरा जो micro:bit है वो यहाँ आ जाता है टू डिपिक्ट कि इस ग्रुप में जितने भी और micro:bits हैं वो कैसे बिहेव करेंगे। तो अब हम टेस्ट करते हैं। अगर हम इसको ए बटन दबाते हैं तो ये हमारा ट्रांसमिटिंग micro:bit है और बाकी सबको मैसेज मिल रहा है ऑल ओके। और इसी तरीके से अगर कोई भी micro:bit जो इस कॉमन 255 नंबर ग्रुप में जो भी micro:bit है, अगर वो बी बटन दबाएगा तो जो बाकी micro:bits हैं उन सबको ये दूसरा मैसेज एसओएस का मैसेज मिल जाएगा। तो इस तरीके से एक ग्रुप में Radio फंक्शन इस तरीके से यूज़ होता है। अब हम अगर ये जो हमारा प्रोग्राम है इसको मल्टीपल micro:bits में कॉपी करेंगे तो जो हमें सिमुलेटर में दिख रहा है वो सेम चीज़ वैलिड होगी। तो मैं इस प्रोग्राम को micro:bit में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ और मैं सेम प्रोग्राम दूसरे micro:bit में भी ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। तो अब इन दोनों micro:bit में सेम प्रोग्राम जो है वो डाउनलोडेड है और दोनों Radio सेट ग्रुप 255 पर हैं। तो अगर मैं पहले micro:bit में ए बटन दबाता हूँ तो दूसरे micro:bit में, और अगर हमारे पास यहाँ और ज़्यादा micro:bits होते जो कि सेम प्रोग्राम रन कर रहे होते तो उन सभी में जो है ये ऑल ओके का मैसेज हमें मिल रहा होता। और इसी तरीके से अगर मैं दूसरे micro:bit में बटन बी दबाता हूँ तो बाकी जितने भी micro:bits हैं उनको ये एसओएस का मैसेज मिलेगा। तो क्योंकि हमने सेम प्रोग्राम सभी micro:bits में डाउनलोड किया है, इस एग्जाम्पल में केवल दो ही micro:bit हैं, पर आप दो से ज़्यादा micro:bits में यही प्रोग्राम ट्रांसफ़र कर सकते थे। तो जिस भी micro:bit में हम ए दबाएंगे उसके अलावा जो बाकी micro:bits हैं उनको ऑल ओके का मैसेज जो है वो ट्रांसमिट हो जाएगा।
और इसी तरीके से अगर किसी भी micro:bit में हम बी दबाएंगे तो वो जो micro:bit है वो ट्रांसमीटर का काम करेगा और बाकी सारे micro:bits जो हैं वो रिसीवर बन जाएंगे और उन सबको ये एसओएस का मैसेज मिलेगा। I hope आपको इस प्रोग्राम से micro:bit के Radio फंक्शन के बारे में कुछ जानकारी मिली। अगले वीडियो में हम Radio फंक्शन के और एडवांस फीचर्स को समझेंगे और देखेंगे कि हम कैसे डिफरेंट प्रोजेक्ट्स में micro:bit के Radio फंक्शन को यूज़ कर सकते हैं।